नमस्कार रब्दुनिया लाइफ में आप सभी का स्वागत है आपके साथ मैं हूँ पीती सोनी लोगसभा इलेक्शन 2019 के तहट साथ वे चरण का मतिदान खत्म होने को है आप इसके साथ ही करीब देड़ बहीने से चलियारी चुनावी प्रक्रिया पर विराम लग जाएगा मतिदान खत्म होते ही एक्जिट पोल का आप सभी को इंतिजार होगा हम भी पूरी तैयारी के साथ आप तक एक्जिट पोल का रजल्ट पहुंचाने के लिए आतुर हैं चुनाव परिणाम तो 23 मई को ही आएंगे लेकिन एक्जिट पोल से भावी सरकार की एक तस्वीर तो हिमाचल की चार, जारखंड की तीन और चंडिगर की कलौती सीट पर मतिदान हुआ लोगसबा चुनाव के लिए रविवार 19 मई को साथवे और अंतिम चरण का मतिदान समाप्त होने के बाद एक्जिट पोल का सिलसिला शुरू होने को है वेब दुनिया ने भी पत्रकारों अपडेट करते रहेंगे एक्जिट पोल चुंकि अंतिम परिणाम नहीं है इनसे दुनिया के सबसे बड़े लोगतंतर की सत्ता में कौन काबिस होने वाला है इसका रुझान तो पता चल ही जाएगा हाला कि बार बार एक्जिट पोल के परिणामों से अलग-अलग सिती भी निर्मित होती है फिर भी एक अनुमान तक पहुँचने में तो मदद मिल ही जाती है एक्जिट पोल के परिणामों को जानने के लिए वब दुनिया के साथ आपको बने रहना होगा शाम साथ बज़े आपको देखना है एक्जिट पोल से जुड़ी तमाम खबरें और विश सरकार ये तो 23 मई को आने वाले चुनाव के नतीजों के बाद ही तय होगा लेकिन उससे पहले अपसे आने वाले एक्जिट पोल दिखाएंगे आने वाली कल की तस्वीर वब दुनिया लगातार आपको दे रहा है एक्जिट पोल के नतीजों की पलपल की अपडेट बस आपने रहना है व्यब दुनिया के साथ